Hello everyone, this is Preeti. स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल let's compete में। डिस्कस करेंगे आज हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं। आज डेवलपमेंटल टास्क को इंपॉर्टेंट है ctet के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और केंद्रीय विद्यालय का जो सिलेबस है उसमें भी डेवलपमेंटल टास्क के बारे में जिक्र किया गया है, तो डेफिनेटली क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो हैविंगहर्स्ट के जो डेवलपमेंटल टास्क थे बेसिकली हम आज वो इसमें डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले डेवलपमेंटल टास्क होते क्या हैं, इनका मीनिंग समझ लेते हैं। देखो, एक सिंपल सी लैंग्वेज में सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी, उसके बाद हम जो है डेफिनेशंस की तरफ जाएंगे। डेवलपमेंटल टास्क होते हैं बेसिकली जो सोसाइटी हमसे एक पर्टिकुलर एज में, एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे हमसे एक्सपेक्ट करती है कि हमको ये ये चीज़ें आनी चाहिए, उसको कहते हैं हम बेसिकली डेवलपमेंटल टास्क। ठीक है, जब आपका विकास हो रहा होता है तो एक उम्मीद करी जाती है आपसे कि भाई इस एज में आपको ये चीज़ आनी चाहिए, जब आप थोड़े से बड़े हों तो आपको ये आना चाहिए। तो ये सब चीज़ें बेसिकली डेवलपमेंटल टास्क होती हैं। एक बार आप डेफिनेशंस देख लेते हैं डेवलपमेंटल टास्क की। A developmental task is a task to be performed or achieved during a certain periods of in person, uh, person's life. It represents culture's definition of normal development at different stages in a life span. देखो, a developmental task is a task to be performed or achieved during a certain period in person's life. मतलब developmental task basically वो टास्क होते हैं जो इंसान को एक पर्टिकुलर अपने लाइफ लाइफ स्पैन के दौरान जो है अचीव करने होते हैं, परफॉर्म करने होते हैं। ठीक है, it represents culture's definition of normal development at different stages in a life span. अगर आप ये डेवलपमेंटल टास्क को अचीव कर पा रहे हैं तो आपका जो डेवलपमेंट है वो नॉर्मल जो है कंसीडर करा जाता है। जैसे अगर एक बच्चा है, छोटा बच्चा है, हम ये मान के चलते हैं कि भाई वो ज़ीरो से छः साल की उम्र में है, तो हम ये मान के चलते हैं कि भाई वो चलना सीख ले, उसको बोलना आना चाहिए। ठीक है, तो ये एक डेवलपमेंटल टास्क है। अगर वो ये सब चीज़ें नहीं कर पाता है, उसके लिए उस एज में पर्टिकुलर ये डेवलपमेंटल टास्क है, अगर वो बच्चा ये सब चीज़ें नहीं कर पाता तो हम उसको बेसिकली एक नॉर्मल उसका डेवलपमेंट नहीं मानते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ होती है बेसिकली डेवलपमेंटल टास्क। अब देख लेते हैं कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं डेवलपमेंटल टास्क के। देखो, developmental task are based on the aspirations and need of the society. जो डेवलपमेंटल टास्क होते हैं, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि समाज आपसे कुछ उम्मीदें करता है, एक सर्टेन एज पे आप कैसे बिहेव करेंगे, एक दस साल का बच्चा कैसे बिहेव करेगा, एक बारह साल का बच्चा, एक अट्ठारह साल का, फिर जब आप पच्चीस के होंगे, फिर पैंतीस के होंगे, फिर चालीस के होंगे, एक उम्मीद की जा सकती है भाई आप सर्टेन बिहेवियर अपने सर्टेन आपका डेवलपमेंट होगा, सर्टेन बिहेवियर जो है आप दिखाएंगे अपने आप में। ठीक है, तो वो basically need of the society होते हैं, बेसिकली डेवलपमेंटल टास्क बेस्ड होते हैं उस चीज़ के ऊपर। Every society and culture has certain norms. Her society के और हर कल्चर के कुछ नॉर्म्स होते हैं। सोसाइटी ये मानती है कि भाई एक दो साल का बच्चा जब है तो भाई वो इतना कर ले कि वो क्रॉलिंग करना सीख ले, ठीक है, और क्या कहते हैं वो अपने हैंड मूवमेंट्स करना सीख ले। जब वो बच्चा छः साल का होगा तो ये मान के चलते हैं कि भाई वो एक प्रॉपर सेंटेंस फॉर्मेशन सीख ले। जब वो बच्चा जो है टीन एज में जाएगा तो हम कुछ सर्टेन उम्मीदें उससे करते हैं कि भाई वो जो है पढ़ाई लिखाई में उसको उसकी गहराई को समझे। जब बच्चा अट्ठारह साल का होगा तो हम ये मान के चलते हैं कि उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी चाहिए। तो ये सब चीज़ें बेसिकली एक नॉर्म्स होते हैं सोसाइटी के। तो एक सर्टन एज में, एक सर्टन लाइफ स्पेन में या लाइफ जो आपकी होती है सर्टन पीरियड ऑफ टाइम में आपको से उम्मीद करी जाती है कुछ चीज़ें करने की, तो वही चीज़ें developmental task होती हैं। Every society expect its member to follow these norms. Obviously बात है, आप इस सोसाइटी में रहते हैं तो हर सोसाइटी आपसे उम्मीद करती है कि आप ऐसे ऐसे बिहेव करें। These norms are in terms of certain essential skills. वो मान के चलते हैं कि भाई आप में एक पर्टिकुलर एज में आपको ये चीज़ आ जानी चाहिए। Mastery over these skills lead to happiness and failure leads and failure leads unhappiness. अगर आप सोसाइटी के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग आप जो है चल रहे हैं, आपका डेवलपमेंट हो रहा है, आपने अपनी स्किल्स में मास्टरी कर रखी है तो आपको खुशी मिलेगी। अदरवाइज जो है आपको फेलियर फेलियर अगर आपने वो चीज़ नहीं अचीव कर पाए तो आपको अनहैप्पीनेस का जो है सामना करना पड़ेगा। चलिए इसको अब थोड़ा सा डिटेल में हम समझेंगे। अब बेसिकली हम डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे हैविंगहर्स्ट की थ्योरी, उन्होंने क्या developmental task दिए। बेसिकली जैसे मैंने अभी कहा कि एक सर्टन पीरियड ऑफ टाइम पे एक इंसान कैसे बिहेव करेगा, उसको कैसे बिहेव करना चाहिए, वो बेसिकली है developmental task आपका। तो पहले हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे अर्ली चाइल्डहुड, तीन स्टेजेस में बेसिकली है। अब ये हैंड रिटन यहाँ से थ्योरी यहाँ से हैंड रिटन शुरू हो गई है। अर्ली चाइल्डहुड एंड इन्फेंसी जिसको कहा जाता है, तो देखो इसमें कोई ऐसा नहीं है, इन्फेंसी इसको कह देते हैं, वो ज़ीरो से पाँच भी कुछ लोग मानते हैं, ज़ीरो से सिक्स भी इसको मान लेते हैं, ठीक है। तो अर्ली चाइल्डहुड वैसे तो इन्फेंसी ज़ीरो ज़ीरो टू टू होती है, लेकिन इन्होंने कोई स्पेसिफिक नहीं करा, ये मान के चल रहे हैं कि अभी हम जो ज़ीरो से पाँच या ज़ीरो से छः वाली जो एज है उसको हम अर्ली चाइल्डहुड या फिर इन्फेंसी के नाम से अभी बोलेंगे। उसमें क्या क्या हम बच्चे से एक्सपेक्ट करते हैं वो चीज़ यहाँ पे मैंने मेंशन करी है। पहली चीज़ है learning to walk and talk. हम ये उम्मीद करते हैं बच्चा जो है चलना सीख जाए, थोड़ी सी बातें कर ले, बातें करना चाहिए, सीख जाना चाहिए। उसके बाद ये है कि learning to take solid food, बच्चा जो है सॉलिड फूड लेना सीख जाए। जब एक छोटा बच्चा होता है, अगर मैं इन्फेंसी की बात करूँ तो सबसे पहले वो छः महीने तक माँ का दूध पीता है, उसके बाद हम सॉलिड उसको देना शुरू करते हैं। तो एक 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 साल का बच्चा, दो साल का बच्चा, डेढ़ साल का बच्चा, अप टू सिक्स, फिर वो प्रॉपर सॉलिड फूड खाना शुरू कर देता है, ठीक है। थर्ड पॉइंट है learning to control the elimination of body waste, very very important है, ये बहुत बार पूछा जाता है कि बच्चे को अपने जो बॉडी वेस्ट है, मतलब वो यूरिनेशन कर सके आराम से, सूसू पॉटी जाना बेसिकली बच्चा सीख जाए और उसको पता होना चाहिए, उसका कंट्रोल होना चाहिए बेसिकली। ये नहीं है कि वो कहीं भी जा करके सूसू कर दे, कहीं भी जा करके पॉटी कर दे, ऐसा नहीं। एक कंट्रोल एलिमिनेशन उसको आना चाहिए, बॉडी वेस्ट को करना, ये हम उम्मीद करते हैं जब बच्चा ज़ीरो से ज़ीरो तो देखो एक छोटे से बच्चे को तो नहीं आएगा बेसिकली। अब हम थोड़ा जो है कुछ पॉइंट्स है जैसे कि हम छः साल की तरफ जब बढ़ रहे होते हैं तब की बात है। Learning sex differences and sexual modesty, बच्चा बेसिकली सेक्स डिफरेंसेस करना सीख जाए। सेक्स डिफरेंसेस को आप जेंडर डिफरेंसेस भी बोल सकते हो, उनके बीच में उसको समझ आने लगेगी। जब बच्चा जो है छः साल तक की उम्र में पहुंचेगा तो वो डिफ्रेंशिएट कर पाएगा कि भाई ये लड़का होता है, लड़की होता है। उसको बेसिक समझ आ जाएगी कि भाई मैं जाता हूँ, मैं खाता हूँ, लड़का है तो मैं बोलूँगा, अगर लड़की है तो मैं जाती हूँ, मैं खाती हूँ, ऐसा कुछ बोलेंगे। एंड सेक्सुअल मॉडेस्टी उसके अंदर आ जाती है, ठीक है। तो ये चीज़ acquiring concept and language to describe social and physical reality. Obviously बात है बच्चे के अंदर भाषा का विकास होगा, सबसे ज़्यादा जो बच्चे के अंदर भाषा का विकास होता है वो आपका अर्ली चाइल्डहुड में ही होता है, ठीक है।
इन्फेंसी टू अर्ली चाइल्डहुड में सबसे ज़्यादा भाषा विकसित होती है तो बच्चे के अंदर जो है लैंग्वेज विकसित होगी जिससे कि वो अपने सोशल और फिजिकल रियलिटी को समझ सके, मतलब अपनी बातें कह सके, फिजिकल रियलिटी का मतलब उस लैंग्वेज में अपनी बातें कह सके, समाज के साथ उसको दो चार जो बातें करनी है अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ, वो सब भी वो कर सके उस लैंग्वेज के डेवलपमेंट के माध्यम से। Learning to distinguish with right from right from wrong and developing conscience. बच्चे के अंदर जो है गलत चीज़ क्या है और सही चीज़ क्या है इसकी समझ उसके अंदर होनी चाहिए, वो सीख पाए कि गलत चीज़ को सही कैसे किया जाता है। मतलब बच्चों को ये बेसिक चीज़ आ जाती है ना, जब आप बच्चा जीरो से छः साल की उम्र में होता है, बेसिकली छः साल की तरफ जब वो बढ़ता है कि भाई अगर आप उसको बोलो भाई ये चीज़ गलत है, आप किसी के घर जाते हैं तो आपको उनका सामान नहीं छूना चाहिए, चोरी करना गलत बात होती है, आपके घर कोई गेस्ट आते हैं तो उनको नमस्ते करनी चाहिए, है ना। तो ये सब चीज़ें जो होती हैं, सही चीज़ों को वो थोड़ा थोड़ा सा उसमें डिस्टिंग्विश करना सीख जाता है, मतलब क्या सही है क्या गलत वो कर पाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा आता है, नेक्स्ट जो हमारी एज आती है वो आती है हमारी मिडिल चाइल्डहुड, जो कि हमारी होगी छः से बारह बारह वर्ष की। अब इसमें हम बच्चे से क्या क्या एक्सपेक्ट करते हैं, क्या क्या developmental task होंगे बच्चे के लिए, चलो देखते हैं। Learning physical skills necessary for ordinary games. बच्चे के अंदर एक फिजिकल स्किल्स के लिए आ जाती हैं जो बेसिक साधारण से गेम खेलने के लिए जो चाहिए, ठीक है। मतलब यह है कि छः से बारह साल का बच्चा, ये है कि अगर उसको आप खिलाओगे कि भाई स्कीपिंग करो तो वो कर पाएगा। उसको एक छोटे बच्चे गेम खेलते हैं स्टापू, स्टापू अगर आप उसको खिलाएगा, ये तो बेसिक गेम्स है ना वो, देखो आप उसको चैंपियन नहीं बना पाओगे। अब उसको बोलो तुम भाई छः साल की उम्र में रोनाल्डो बन जाओ, वो तो नहीं पॉसिबल है, या फिर विराट कोहली बन जाओ, वो पॉसिबल नहीं है। बेसिक स्किल्स आ जाएंगी कि खेल क्या होता है, खेलते कैसे हैं, ये सब चीज़ें उसके अंदर आ, आ जाएंगी छः से बारह साल की उम्र में, वो छोटे मोटे गेम्स खेल पाता है। Building a wholesome attitude towards one self. जब बच्चा छः से बारह साल का होता है तो उसके अंदर एक ये एटीट्यूड आता है कि वो अपने आप को एक होलसम एंटिटी समझता है, मतलब उसको ये पता चल जाता है कि भाई हाँ मैं भी कुछ हूँ, मैं भी इंसान हूँ, मेरी अपने आप में एक अलग आइडेंटिटी है, मेरी मम्मी अलग है, मेरे पापा अलग है, मेरी सिस्टर अलग है, मैं अलग हूँ, ठीक है। तो building a wholesome attitude towards one self. Learning to get along with age mates most most important है। इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखो क्वेश्चन कैसे पूछेगा आपसे कि learning to get along with age mates, ये किस डेवलपमेंट, किस एज के लिए एक developmental task है, क्वेश्चन ऐसे पूछे जाएंगे, ठीक है। तो बच्चे क्या करते हैं इस एज में अपने जो एज मेट्स होते हैं, मतलब सहपाठी जो होते हैं बेसिकली साथ के जो एज ग्रुप के जो बच्चे होते हैं उनके साथ अच्छे से गेट अलॉन्ग करते हैं, मतलब उनका जो है बेसिकली घुलना मिलना स्टार्ट हो जाता है। कोई बहुत बड़ी फास्ट फ्रेंडशिप नहीं होती है, लेकिन ये कि बच्चे, आपने क्लास में भी देखा होगा, बच्चे अपने दोस्त बनाने लगते हैं और कहीं कहीं बार ग्रुप बना लेते हैं छोटा मोटा, ठीक है, बैठ जाते हैं, गेट अलॉन्ग करना सीख जाते हैं कि कैसे ये मेरा फ्रेंड्स है। कई बार उनके बीच में लड़ाई भी हो जाती है, फिर साथ में बैठ जाते हैं। कोई फास्ट फ्रेंडशिप डेवलप नहीं होगी, लेकिन एक दूसरे के साथ घुलना मिलना सीखेंगे। Learning an appropriate sex role, एक अप्रोप्रिएट सेक्स रोल समझेंगे। देखो पहली जो स्टेज थी उसमें बच्चा जो है डिफरेंस कर पाता था कि लड़का है लड़की है, ऐसा कुछ होता है छः साल की उम्र तक। अब थोड़ा सा ऊपर ऊपर बढ़ेंगे, वो थोड़ा सा सेक्स रोल को भी समझेगा कि सेक्स रोल बेसिकली क्या है, कि वो ये सब चीज़ समझेगा कि भाई लड़कियां हैं, अब क्या कहते हैं लड़कियां हैं तो वे पर्टिकुलर तरीके से ड्रेसअप होती हैं, लड़के पर्टिकुलर तरीके से ड्रेसअप होते हैं, ठीक है। जो लड़कियां होती हैं वो आ, मतलब क्या कहते हैं आप मेकअप के सामान लगा लेती हैं लेकिन लड़के नहीं लगाते हैं, ये सब चीज़ें वो समझने शुरू कर देते हैं सिक्स टू ट्वेल्व की जो एज होती है उसके बीच में। Developing concept necessary for everyday living, जो नॉर्मल लिविंग होती है एवरीडे लिविंग, उसके लिए जो नेसेसरी कॉन्सेप्ट होते हैं वो उनके अंदर डेवलप हो जाते हैं। मतलब बच्चे को जैसे उनको पता है कि हमें सुबह उठना है तो ब्रश करना है, ब्रश करने के बाद फिर नाश्ता करना है, फिर यूनिफॉर्म पहनना है, फिर स्कूल जाना है, स्कूल से वापस आना है, घर खाना खाना है, ये सब चीज़ें, ठीक है। नेक्स्ट है developing accept acceptable attitude towards the society. Society को थोड़ा सा एक्सेप्ट करने लग, लग, लग जाते हैं, थोड़ा सा, मतलब बहुत ज़्यादा सोसाइटी को नहीं समझेंगे, जैसे बारह साल का बच्चा बहुत ज़्यादा नहीं समझेगा, थोड़ा बहुत समझ जाएगा कि भाई सही सोसाइटी होती है, घर में लोग आते हैं, गेस्ट आते हैं, उनके साथ एक सर्टन तरीके से बिहेव करना होता है, ठीक है, कि भाई ये सोसाइटी हमारे पड़ोसी हैं, ये पूछ होता है, ठीक है। इस तरह की चीज़ें, छोटी छोटी चीज़ें वो समझ पाएगा, पकड़ पाएगा। चलिए, developing fundamental of skills in reading, writing and calculating की स्किल्स डेवलप हो जाती हैं बच्चे में सिक्स टू ट्वेल्व के एज में। परिपक्वता नहीं आती लेकिन स्टार्टिंग हो जाती है, वो समझ रीडिंग करने पा, पाता है अच्छे से, राइटिंग कर पाता है, कैलकुलेट कर पाता है, पूरी परिपक्वता नहीं आएगी लेकिन वो समझ पाएगा बेसिकली फंडामेंटल्स को, ठीक है। चलिए लास्ट स्टेज है एडोलेसेंस। लास्ट स्टेज ये इनके द्वारा दी गई नहीं, उसके बाद वो एडल्टहुड भी देते हैं, फिर मिडिल एज भी देते हैं, ठीक है, लेकिन वो हमको बेसिकली इस वीडियो में नहीं पढ़ना है, जितना इंपॉर्टेंट होगा मैं उतना आपको बताऊंगी। तो एडोलेसेंस तक ही हम पढ़ेंगे। एडोलेसेंस होती है थर्टीन टू एटीन, एटीन के बाद बच्चा स्कूल से बाहर जाता है, तो हमारे लिए वो आई थिंक ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होगी, तो एडोलेसेंस पढ़ लेते हैं एक बार। Achieving a mature relationship with both sexes. अब तक बच्चा जो है ये मतलब पूरी ज़्यादा मैच्योर रिलेशनशिप अपने दोस्तों के साथ नहीं बना रहा था, लेकिन जब बच्चे एडोलेसेंस में होते हैं थर्टीन से एटीन, तो उनके बीच में जो फ्रेंडशिप होती है बहुत ही स्ट्रॉन्ग होती है दोनों सेक्सेस के बीच में, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो, वो मैच्योर रिलेशनशिप बनाने की तरफ जो है फोकस करते हैं। Achieving a masculine and feminine social roles, बच्चा जो है अपने अपने रोल्स को अब ढंग से समझ लेते हैं। अब देखो जैसे वो अपने पेरेंट्स को देखते हैं, उनको पता है कि मम्मी अगर वर्किंग नहीं है तो वो घर पे हैं, या फिर वर्किंग है तभी कि भाई मम्मी खाना बनाएगी, हमको मम्मी घर संभालती हैं, घर को मैनेज करके रखती हैं, पापा है बाहर जाते हैं वो पैसा कमाते हैं। मतलब मैं ये उस सेंस में नहीं है, आजकल तो लेडीज़ भी बाहर जाती है वो भी पैसा कमाती है, वो वाली बात नहीं, लेकिन क्या चीज़ें आदमी करता है, क्या चीज़ें जो है एक लेडी से एक्सपेक्ट करता है समाज, वो चीज़ें वो समझ पाते हैं बेसिकली। तो achieving a masculine and feminine social roles. Next हमारा आता है achieving emotional independence of adult. अब वो किसी पर डिपेंडेंट नहीं है, बारह से अट्ठारह साल का बच्चा, वो ऐसा नहीं है कि भाई वो एक इंडिपेंडेंस होता हो जाता है उसके अंदर, इमोशनली वो इंडिपेंडेंट होता है या होने की कोशिश करता है इस उम्र में। Learn skills needed for productive occupations. जब बच्चा देखो, देखो स्कूल के एंड में पहुंच जाता है ना, तो वो एक प्रोडक्टिव ऑक्यूपेशंस को लर्न करने की कोशिश करता है, उसके अंदर वो स्किल्स आ जाती हैं कि वो अपनी लाइफ को जो है अच्छे से जो है चला पाए। ठीक है जी, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जो मुझे आपके साथ डिस्कस करने थे। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। कुछ डाउट्स हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। इंपॉर्टेंट है, ctet में भी पूछा जाएगा, केवीएस के हिसाब से भी इंपॉर्टेंट है, तो आपको प्लीज़ इसको पढ़ना अच्छे से। अगर कुछ भी डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, मैं कोशिश करूँगी आपके डाउट को रिजॉल्व करने की। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। जल्दी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।